हेलो दोस्तों, ये वीडियो सबके लिए एप्लीकेबल है। आपका कोई भी लग्न, राशि, डेट ऑफ बर्थ हो, अगर आपके पास अपनी जन्म कुंडली है तो ये वीडियो आपके लिए एप्लीकेबल रहेगा। आज हम सूर्यदेव का neechbhang rajyog कैसे होता है उसको देखेंगे। इस सीरीज़ को स्टार्ट करने से पहले आप इंट्रोडक्टरी वीडियो अवश्य देख लीजिए, क्योंकि उसमें बेसिक्स बताए गए हैं जिनको हर वीडियो में रिपीट करने से टाइम वेस्ट होगा। तो जब हम सूर्यदेव का नीच भंग देखते हैं, सूर्य देवता सात नंबर की राशि में नीच कहे जाते हैं, यानी कि जन्म कुंडली में कहीं भी सूर्यदेव हो, अगर वहाँ सात नंबर लिखा है, अगर यहाँ सूर्यदेव हैं तो यहाँ सात नंबर लिखा है तो वो नीच होंगे, अगर यहाँ पर हैं सात लिखा है तो वो नीच होंगे, अगर यहाँ है सात लिखा है तो वो नीच होंगे। और सात नंबर होता है तुला राशि, जिसके मालिक होते हैं शुक्र देवता या वीनस। और सूर्यदेव एक नंबर की राशि यानी मेष राशि, उसमें उच्च हो जाते हैं, जिसके मालिक होते हैं मंगल देवता। तो ये दो ग्रह आकर सूर्यदेव का नीच भंग करने में मदद करते हैं। तो इन दो ग्रह को आप अपनी जन्म कुंडली में देखिए। अगर आपके सूर्यदेव नीच राशि में बैठे हैं और शुक्र या मंगल केंद्र में कहीं पर, यानी कि जहां इनको लिखा है यहीं पर हो या यहाँ हो या यहाँ हो या यहाँ हो, तो सूर्यदेव का ऑटोमेटिक neechbhang rajyog हो जाएगा। अब हम बाकी प्लेसमेंट देखते हैं जो बाकी के घर बच गए, जहां एक दो एक दो नंबर लिखे हुए हैं। पहले जो लाल रंग में एक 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 एक, ये चार पोजीशन, इनको हमने देखना है। यहाँ पर हम चंद्रमा देवता को भी ऐड कर लेते हैं, यानी कि शुक्र, मंगल और चंद्रमा, इन तीनों ग्रह में से कोई भी ग्रह अगर किसी भी जगह पर जहाँ पर एक लिखा हुआ है यहाँ पर बैठा है, एक दो या तीन, कोई भी यहाँ पर बैठा हुआ है शुक्र, मंगल और चंद्रमा में से, और इनमें से कोई भी दूसरा किसी भी और जगह पर बैठा है, यानी कि अगर शुक्रदेव यहाँ बैठे हैं तो मंगल या चंद्रमा या तो इनके साथ हो या यहाँ हो या यहाँ हो या यहाँ हो, जहाँ एक एक नंबर लिखा है, तब सूर्यदेव का नीच भंग हो जाएगा। उसी तरह से अगर इन तीनों में से एक दो या तीन, जहाँ नंबर दो लिखा है, दो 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 दो, यहाँ कहीं पे बैठे हैं तो भी सूर्यदेव का neechbhang rajyog हो जाएगा। अब एक और कंडीशन जो होती है कि सूर्यदेव को शुक्रदेव की दृष्टि पड़ रही हो, यानी कि जहाँ भी शुक्रदेव हैं उनके एकदम सामने सूर्य देवता हो, यानी कि अगर शुक्रदेव यहाँ पर हैं तो सूर्यदेव बिल्कुल सामने यहाँ पर हो, अगर शुक्रदेव यहाँ है तो बिल्कुल सामने यहाँ, शुक्रदेव यहाँ है और सूर्यदेव यहाँ है, या उल्टा, अगर शुक्रदेव यहाँ है और सूर्यदेव यहाँ है तो भी neechbhang rajyog हो जाएगा। ये सूर्यदेव के neechbhang rajyog की बेसिक कंडीशंस है। इसके अलावा काफ़ी और कंडीशंस होती हैं जिसमें धीरे धीरे neechbhang rajyog की स्ट्रेंथ कम होती जाती है। तो मुझे उम्मीद है आपको सूर्यदेव का नीच भंग कैसे देखना है ये समझ आ गया होगा। अगले वीडियो में हम चंद्रमा देव की बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।